हेलो फ्रेंड्स आज हम करेंगे बारा कलियों वाले प्लाजों की कटिंग एंड स्टिचिंग तो आप देख सकते हैं यहां पर मैंने कटिंग की हुई है इसी तरीके की हम आपको कटिंग करके दिखाएंगे आज बहुत ही आसान तरीके से अगर आप बिगनर है तो यह वीडि सा कपड़ा मेरे पास हो रहा है जो वो सूट की साइड से उतरा था तो इसी से हम आज सरकल प्लाजों बनाएंगे तो यहां पर हमने इसको ऐसे टूफोल्ड करके विशा लिए ऐसे तो यहां पर आप सबसे पहले अपनी लेंथन आप लीजिए जो भी आपके प्लाजों की लेंथ हो तो यहां पर देखिए हम इसके प्लाजों की अपने लेंथ नापेंगे तो यहां पर जो भी आपकी लेंथ हो आप वो नाप लीजिए दो वेंच उपर बेल्ट का जो है वो कम कर लीजिए अब हम नापेंगे अपनी नीचे मोहरी का गेर तो यहां पर हम बारा कलि रहे हैं तो कि मैं एक कली के लिद्र यहां पे 10 एंच रखु रहे हूँ तो यहां पे कि दस एंच पे निशान लगा लेजिए जैसे आपने नीचे दस एंच लगा यह ऐसे आप पर लगा लीजिए कि मैं अब इसका seven कर लीजिए पांच कर लेजिए पैंच निचान लगा लेजिए उपर हम 5 एंच का रखेंगे नीचे हमारी 10 एंच चड़ाई है उपर हम 5 एंच की रखेंगे अब इस निशानों को ऐसे हम तिर्शा सीधा कर लेंगे क्ली अपनी सीधी नी बनाएंगे थोड़ी तिर्शी ही होती है तो ऐसे हम यहाँ पर तिर्शा निशान लगाएंगे अब इदर वाले निशान को भी हम इस निशान से मिलाकर सीधा कर लेंगे और यहाँ पर हमारी एक कली का निशान लग जाएगा ऐसे ही हम दूसरी कली बनाएंगे अब हमने यहाँ पे पांच एंच रखा है और इदर से दस एंच रखा है अब इदर से हम दस एंच रखेंगे और इदर की साइड हम पांच एंच रखेंगे अब इन निशानों को भी हम सीधा कर लेंगे यहां पे भी हम निशान लगा देंगे तो यह हमारी चार कलियां बन गई है अब ऐसे हम इदर से हम 10 एंच रखेंगे और इदर वाली साइड हम 5 एंच रखेंगे ऐसे हमें एक कली उदर से निकालनी है एक कली हमें उदर से निकालनी है तो देखे हमने यहां पे निशान लगा लिए तो यहां पे हमारी पांच कलियां बनके त्यार हो चुकी है लेकिन अभी हमें छे कलियां बनानी है तो देखे यहां पे हमने पांच कलियां हमारी बन चुकी है अब हम छेवी कली की कटिंग करेंगे उसकी कटिंग हम वहां से करे ने तो यहां पर हमने छे कलिए इससे बता है लेकिन टू फोलड कपडा है तो यहां पर हमारी 1 कली के साथ मैं violence छोगा मैं और 2 कली हम उसमें से निकालेंगे डीमारा 12 कलीं वाला प्लाजो हो जाएंगा तो देखिए हमने कटिंग कर ली यह सotine की जो उपर है इसका हम बैल्ट बनाएंगे और यहां पर हम इसको इकठा कर लेते हैं और एक कली हम काटेंगे यह एक्स्टा कपड़े से ऐसे इसको भी हम टू फोल्ड रखेंगे और इसके उपर हमने कटिंग की हुई कलियां रखके इसको भी इसी शेप में काट लेंगे फ् कटिंग हो चुकी है अब हम यहां पर करेंगे अपने आसन की कटिंग तो इसके लिए हमें यहां पर चार कलियां ले लेनी हैं देखे हमने यहां पर चार कलियां ली है और इसमें से हम करेंगे अपने आसन की कटिंग तो यहां से हमें उपर से नापना है 10 एंच और यहां प यह हमारा इस तरीके से आसन बन जाएगा, इसी के हम कर लेते हैं कटिंग, तो देखे इस तरीके से हमारे प्लाजों की कटिंग हो गई है, अब हम करेंगे इसकी स्टिचिंग, तो इसके लिए हम चलते हैं मशीन पर, तो यहां पे हम मशीन पर पहुंच गए हैं, हम यहां पे जो भी इसका उपर आसन वाला हिस्सा है चार कलियों का वो हम इसका अलग कर देंगे यहां चारो कलियां अलग करेंगे और जो हमारी बची हुई कलियां है इसको हम एके करके जोइन करेंगे तो यहां पर हमने देखिए दो कलियां ली है इसकी सलाई करेंगे हम तो हमारी ये सलाई देखे कंप्लीट हो गई है अब हम करेंगे अपनी तो यहां पर दो कलियां जोइंड हो गए यहां पर हम तीसरी कली साथ में जोइंड करेंगे तो लीजे अपनी तीन कलियां जोइंड हो गई अब हम यहाँ पर करेंगे अपनी चौथी कली जोइंड तो यहाँ पर हमने चार कलियां जोइंड कर ली है अब हमें लेनी है यहाँ पर अपना आसन वाले हिस्सा जहाँ पर हमने आसन कटिंग की थी वो वाली कलियां साइड पे ज्वाइण करनी है चार कलिया अपनी यहाँ पे प्लेन थी सिम्पल थी और दो कल के अपनी यहाँ पे आसन वाली होगी यह हो गई है जै हमारी एक साइड की यहाँ के खुलिट हो गई है ऐसे हमें के देखे यहाँ पर मैंने एक साइड कंप्लीट कर ली उपर ही मैंने यहाँ पर दूसरी साइड भी कंप्लीट कर ली तो यहाँ पर हमारा कलिया तो बनके त्यार होगी अब हम यहाँ पर करेंगे अपने आसन जोइन तो यहाँ पर देखे हमने अपने आसनमी ज्वाइंट कर लिए है आप देख सकते हो आसनमी हमारा ज्वाइंट हो चुका है अब हमने एक साइड में यहाँ पे एक सलाई लगाई नहीं थे यहाँ पे हम लगाएंगे पॉकिट तो हम आपको पॉकिट भी लगाना बताएंगे क कलिगां वाले प्लाजों में पॉकिट कैसे लगा सकते हो तो यहां पर आप लेजिए तीन एंच का उपर से और नीचे से हम रखेंगे साधे चार एंच का और इसको हम ऐसे गोल शेप देंगे हम यहां पर गुलाई बाला पॉकिट लगाएंगे अब हम लेंगे अपनी पॉकिट का कपड़ा इसको हम ऐसे फूलड करेंगे तो हमारी तनी लंबी पॉकिट बनके त्यार हो जाएगी अब हम इसी के उपर ऐसे रखेंगे और जहां पर हमने नीचे से निशान लगाया है उसी निशान को हम इसके उपर से दोहराएंगे और इसी के उपर ही हम लगाएंगे अपनी सलाई तो लेजी अपने pocket की सलाई लग चुकी है अब हम एक्स्टा कपड़े को अंदर से काट देंगे और जो बचा कपड़ा है उसमें ऐसे कर्स लगा देंगे अब इसको हम उल्टा करेंगे और एक सलाई हम इसके ऊपर से लगाएंगे तो अपनी ये सलाई भी देखें कम्प्लीट हो गई है अब हम यहाँ पे इस तरीके से नहीं हम इसे उदर से उल्टा करेंगे इस तरीके से और यहाँ पे हम किनारे पे सलाई लगाएंगे ताके जो अपनी सलाई है सलाई होने के बाद ये अंदर चले जाए देखें अब हम इसको अंदर के लिए फोल्ड करेंगे और ये कोने को आप अच्छे से निकाल लीजी ऐसे कैंची वगेरा से और एक सलाई हम इसके उपर से लगाएंगे ताके अपनी जो पॉकट अच्छे स बैठ जाए तो यहां पर देखिए हमारी ऐसे पॉकट का फेस जो है वो बन गया है अब यहां पर जो खुला हुआ हिस्सा है इसको भी हम बंद करेंगे इसके उपर भी सलाई लगाएंगे अब जो हमारा जे उपर से हिस्सा खुला है इसके उपर भी सलाई लगाएंगे तो उसलाई को हम complete लगा देंगे तो देखें यहां पर हमारी pocket बन के तयार हो गई है अब देख सकते हो अब हम यहां पर लगाएंगे बैल्ट उसके लिए मैंने यहां पर कपड़ा लिया है आप अपनी लास्टी के हिसाब से कपड़ा लीजिए मेरी यहां पर लास्टी कितनी चौड़ी है तो मैंने इससे देख लीजिए आप इतना एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है अपनी लास्टी के हिसाब से कपड़ा दे ल लगा गये ग तो यहांपे देखिए हमने एक सलाई अपनी कम्प्लीट कर लिए है words अब हम यहांपे जो ज्वायन इसको पकड़ के इसको भी सलाई लगा देंगे तो लीजी अपना जहां पे ज्वायन भी लग़ चुका है चाथ देख़िए यहां सीधी के अंदर अस्तर लगाया है तो आप मैंने यहां पे लास्टिक लिए इसको आप अच्छे से ऐसे पक्का ज्वाइंड कर लीजिए और अंदर से रखते होई यहां पे हमने वो सलाई बाहर वाली सलाई आपको दिखाए थी उसी सलाई की उपर हमें यह सलाई लगानी है आगे पीच्छे न Ji लगानी है नहीं तो अपनी लास्टिक देखने में विल्कूल भी अच्छी नहीं लगेगी ह्या तो हमें ऐसे ही पूरी सलाई Kylie पर लेनी है ऐसी है है को इस तो यहां पर देखिया अपना कपड़ा है वो बड़ा होगा लास्टिक अपनी चोटी होगी तों इ लास्टी निकाल के ऐसे खीच खीच के अपनी लास्टी को पूरा कर लीजिए देखें यहां पर हमने एक सलाई लगा ली है अब हमें इसके इगवल करने हैं कि जो अपने जो बल है सारी जगा एक ब्राबर हो आप ऐसे साइडों से जहां हमारी साइड वाली सलाई वहां से पक आपको देखिए आगे से भी कीचना है बैक से भी कीचना है कपड़े अपने को अच्छे से सेट कर लीजिए इस तरीके से लगाते हुए हमें सेंटर वाली सलाई है वह कंप्लीट कर लेनी है तो यहां पर देखिए हमाने लास्टिक लगा ली है आप देख सकते हो कितनी सफ प्लाजों है वह कंप्लीट हो जाएगा फ्रेंड्स में आशा करती हूं कि आपको इस वीडियो में कलियों वाले प्लाजों की कटिंग और स्टिचिंग बारे कुछ हेलप मिली होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लेगे थो लीज वीडियो को लाइक में शेयर करना मत भ